नमस्कार बच्चों, ये वीडियो में हम वायरस के बारे में पढ़ेंगे, विषाणु के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, विषाणु एक ऐसा निर्जीव और सजीव के बीच के जोड़ती कड़ी है। मैं क्यों ऐसा बोला? निर्जीव और सजीव के बीच की जोड़ती कड़ी। विटेकर ने अपना पाँच जगत में इसका स्थान ही नहीं रखा। उसका रीजन ये था, तीन लोगों को स्थान नहीं रखा, वायरस को, वायरोइड्स को और प्रियंस को। ये क्रम से छोटे छोटे रूप है। बच्चों, आपको कोई डाउट हो तो मुझे मैसेज कर सकते हो। एक एक क्वेश्चन का भी मैं आपको सॉल्यूशन बता दूँगा। वायरस एक ऐसा घटक है, मैं घटक क्यों बोला बेटा, कि ये निर्जीव और सजीव के बीच की जोड़ती कड़ी है। जब खुले वातावरण में रहता है तो ये निर्जीव रहता है। जैसे किसी होस्ट में जाता है, होस्ट उसको कहते हैं जिसके शरीर के अंदर रह करके अपना ये खुराक ले। जैसे किसी होस्ट में जाता है तो सजीव के लक्षण रखता है। ये सजीव के सिर्फ एक ही लक्षण रखता है, अपने जैसे वायरसेस बनाता है। बच्चों मेरे, अपने जैसे वायरसेस बनाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने बोला है, वो ध्यान रखना। इसीलिए लिखा देखो, हम कभी ना कभी जुकाम अथवा फ्लू से ग्रस्त होते हैं। क्या आप जानते हैं कि वायरस कैसे प्रभावित करता है? वायरस का नाम वर्गीकरण में नहीं है। क्यों नहीं है बेटा? इसका रीजन, सबसे मुख्य रीजन वास्तविक जीवन से नहीं है। यदि हम मानो मानते हैं कि सजीवों को कोशिका संरचना होती है तो वायरस अकोशिकीय सजीव है। बेटा इसमें केंद्रक, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ डीएनए अथवा आरएनए होता है। प्रोटीन, डीएनए अथवा आरएनए, सुन लो फिर से, रिपीटेड, वायरस डीएनए अथवा आरएनए और प्रोटीन से बनाता, अथवा मैंने बोला है जिनकी संरचना कोशिका के बाहर से रवेदार होती है। एक बार जब ये कोशिका में संक्रमित कर देते हैं तब ये मेजबान कोशिका, मेजबान यानी होस्ट जिसके अंदर पाए जा रहे हैं, कि मशीनरी का उपयोग करके अपने प्रतिकृति, अपनी प्रतिकृति मतलब बेटा अपने जैसा वायरस बना लेते हैं। सिर्फ एक ही लक्षण यही होता है कि ये अपने जैसा वायरस बनाते हैं और ये प्रजनन का लक्षण है बच्चों, और उसको मार डालते हैं होस्ट को, मेजबान को जिसके अंदर जाते हैं। आज आप लोगों ने नाम सुना होगा कोरोना वायरस। बेटा वायरस ऐसी एक घटक है, कंपोनेंट है, जिसका नामकरण नहीं होता है। निर्जीव का कहां से नामकरण होता है? आपके घर में कोई भी अगर उड़न है, लकड़ी है, तो पेड़ की लकड़ी को काट के लाया जाता है बेटा, तो उसका नाम नहीं होता है। लकड़ी जो निर्जीव हो गई तो नाम नहीं होता है। आपने उसका टेबल बना दिया, फर्नीचर बना दिया, चेयर बना दिया, सोफा बना दिया, तो उसके बेस पे नाम रखे जाते हैं, जो जिस काम में लिया जाता है उसके बेस पर। ऐसे ही वायरस का कोई नाम नहीं होता है।
जैसे क्यों बता दूँ आपको, क्योंकि निर्जीव का नाम नहीं रखा जाता है, निर्जीव का जिस तरह से यूज किया जाता है वैसा नाम रखा जाता है। मैं आपको समझा दूँ एक एग्जाम्पल कि एचआईवी का नाम सुना होगा आपने, HIV human immuno deficiency virus. यह वायरस मनुष्य में पाया जाता है, उसकी deficiency human defic human immuno deficiency virus मनुष्य के इम्यूनो मतलब प्रतिकारक तंत्र, डेफिशिएंसी मीन्स होता है कम करने वाला virus, human immuno deficiency virus. मनुष्य का प्रतिकारक तंत्र कमजोर करने वाला इसका नाम है एचआईवी। और एड्स बेटा उसकी लास्ट स्टेज है, जो व्यक्ति की अंतिम स्टेज। एड्स, एचआईवी और एड्स दोनों अलग अलग चीज़ है। एचआईवी जैसे आज आप लोग कोरोना है, कोरोना एक वायरस है जिसे सर्दी जुकाम करता है, लेकिन वो कंडीशन जो लास्ट हो जाती है ना, एंड कंडीशन, कोविड नाइन्टीन बोलते हैं उसको, तब डेथ होने की संभावना हो जाती है। वायरस कहीं भी, इवन वायरस इतना डेंजरस है बेटा कि इसका ट्रीटमेंट जल्दी पॉसिबल नहीं है, तो लोग कोई को ज़्यादा परेशान करता है ना तो बोलते हैं कि यार ये तो मेरे लिए वायरस हो गया यार, और ऐसा चाहते हैं कि इससे किसी तरह से गला छूट जाए, लेकिन छोड़ता नहीं है फिर भी बच्चों। जैसे कि एग्जाम्पल सुन लो, थ्री इडियट मूवी में पढ़े हो गए आपने, सॉरी सुने देखे हो गए आप थ्री इडियट में, उसके अंदर जो प्रोफेसर होता है वो किसी की सुनता नहीं है, अपने मन की करता रहता है, और उसका नाम भी वायरस रख दिया गया। कंप्यूटर में वायरस, मोबाइल वायरस, बहुत सारे नाम। मोबाइल में कोई वायरस वायरस नहीं आता है बच्चों। मोबाइल की ऐसी टेक्निकल फॉल्ट, ऐसी टेक्निकल फॉल्ट जिसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है, तो उसका बोल दे भैया वायरस रख दे नाम इसका, वायरस ही एक नाम रख सकते हैं, कहते हैं मोबाइल वायरस। अब क्या करना पड़ेगा, पूरा उसको सॉफ्टवेयर को क्लीन करना पड़ेगा, सारी चीजें, तभी जाके सही होगा। चलो आते हैं टॉपिक पे। वायरस सजीव है कि निर्जीव? तो क्या कहोगे, बाहर निर्जीव, जब किसी होस्ट में, मेजबान में जाए तो सजीव। वायरस का विष होता है, विष, पॉइजन, विषैला तरल। पाश्चर डीजे आइवोनस्की, आइवोनस्की एक तंबाकू के मोज़ेक पौधे, मोज़ेक मतलब धब्बा लगने वाले रोग को पहचाना, रोग के जीवाणुओं को पहचाना, रोगाणुओं को, सॉरी जीवाणु नहीं, रोगाणुओं को, और उसका नाम वायरस दे दिया। सबसे पहले वायरस को किसने ढूंढा? आइवोनस्की ने। इसका बैक्टीरिया से भी छोटा था। क्यों बेटा? क्योंकि वो क्या किए, एक बैक्टीरियल फिल्टर लाए और उसमें से उसको पास किए, तो देखा कि ये उसमें से पास हो सकता था, उसके अंदर से भी पास हो सकता था। यानी बैक्टीरिया जितना छोटा था ना, उससे भी छोटा फिल्टर लाया, उसमें से बैक्टीरिया को पास कराया। वैसे तुम्हें पता नहीं होगा कैसे कराया था। इसमें क्या किया, एक बैक्टीरिया को एक वायरस से इन्फेक्टेड कराया, वायरस हो, हो गया इन्फेक्टेड। अब उसको ले जा करके एक फिल्टर से फिल्टर किया, तो वायरस फिल्टर हो गया, बैक्टीरिया ऊपर रह गया, तो यानी उससे भी छोटा है।
फिर एक वेजर्निक है, ये तंबाकू के पौधों का रस, वही वही कह रहा हूं, बताया था मैंने, तंबाकू के पौधे का रस स्वस्थ तंबाकू के पौधों को संक्रमित करने में सक्षम है, यानी उसका रस बैक्टीरिया अलग हो गया, खाली वो वायरस इतना छोटा टुकड़ा टुकड़ा था कि वो चला गया। इस इन्होंने इस तरल को कंटेजियम वाइनम फ्लूइडम कहा। वाइनम नहीं बेटा, वाइवम है, ये गलत लिखा है बुक में, सुधार लेना अगर हो तो। कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम, ऐसा संस्कृत लग रहा है ना बेटा, संक्रमित जीवित तरल कहा, यानी ये वायरस को ही कहा। किसने कहा? वेजर्निक ने, डब्ल्यू वेजर्निक, एम डब्ल्यू वेजर्निक ने। वायरस की खोज किसने की? आइवोनोस्की ने। वायरस को कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम किसने कहा? वेजर्निक ने। डब्ल्यू एम स्टैनले आए, वायरस को रवेदार बनाया जा सकता है। इस रवे में मुख्यतः प्रोटीन्स होते हैं, यानी रवेदार मतलब होता है एक थ्रेड लाइक, धागा लाइक उस रचना होती है। ये अपनी विशिष्ट मेजबान कोशिका के बाहर निष्क्रिय होते हैं, जबकि अविकल्पी परोपजीवी हैं। अविकल्पी मतलब हंड्रेड परसेंट परोपजीवी हैं। वायरस में क्या क्या होता है अभी समझाया था, प्रोटीन के अतिरिक्त अनुवांशिक पदार्थ होते हैं जो आरएनए अथवा डीएनए हो सकते हैं। किसी भी वायरस में आरएनए तथा डीएनए नहीं हो सकते, सिर्फ या तो वायरस में आरएनए होगा या तो डीएनए। अनुवांशिक द्रव्य, अनुवांशिक द्रव्य बच्चों उसको कहते हैं जिससे किसी भी कोई भी लक्षण जो माता पिता से बच्चों में जाता है वो जीन्स डीएनए के द्वारा जाता है, जिसको हम अनुवांशिक द्रव्य कहते हैं। इसमें आरएनए भी हो सकता है, डीएनए भी। वायरस केंद्रित प्रोटीन, न्यूक्लियोप्रोटीन और अनुवांशिक पदार्थ संक्रामक होता है। प्राय सभी पादप वायरस में एक बड़ी लड़ी वाला आरएनए होता है, यानी प्लांट वायरस में आरएनए होता है और सभी जंतु वायरस में एक दोहरी लड़ी वाला आरएनए अथवा डीएनए होता है। प्लांट वायरस में हंड्रेड परसेंट आरएनए होगा, जंतु वायरस में, जंतु वायरस में पोलियो वायरस मान लो ऐसा। बैक्टीरियल वायरस होता है जो बैक्टीरिया के ऊपर वायरस होता है, बैक्टीरिया जीवाणु भोजी कहते हैं, इसमें डीएनए होता है, इसमें दोहरी लड़ी होती है और डीएनए की होती है। देखो डीएनए लिखा है ना बेटा, डीएनए का इसमें पाया जाता है। प्रोटीन के आवरण को कैप्सिड कहते हैं, जो इसके ऊपर प्रोटीन का आवरण होता है, डायग्राम में देख लेते हैं। देखो ये सिर से इसके बाहर प्रोटीन का आवरण है, ये देख लो, ये कैप्सिड दिखा रहा है, छोटे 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 दिख रहे हैं ना, बहुत आ, केला जैसे दिख रहे हैं सब, ये सब कैप्सोमिड है, कैप्सोमियर बोलते हैं, और ऊपर है आरएनए है, ऐसा बता रहा है इसके अंदर। तो बेटा देखो लिखा है ना, प्रोटीन के आवरण कैप्सिड कहते हैं, ये छोटी छोटी उपइकाइयों जिन्हें कैप्सोमियर कहते हैं उसे मिलकर बना है। कैप्सिड न्यूक्लिक एसिड से संरचित होता है। ये पेटिकांसक कुंडली मतलब बहु फलक ज्यामिति रूप में लगे होते हैं, मतलब समझो एक गुच्छे में लगे होते हैं, ऐसा समझो, बहुत ट्विस्टेड नहीं जाने का। वायरस के मम्स, मम्स एक गले में सॉरी मम्स बोलते हैं गलसुआ बोलते हैं हिंदी में शायद उसको। आ, उसको चेचक हर्पीज इन्फ्लुएंजा नामक रोग खेलते हैं। मनुष्यों में एड्स बी वायरस के कारण होता है। पौधों में मोज़ेक बनना पत्तियों को मुड़ना तथा कुंचन पीला होना सिरा स्पर्शता बौना तथा अवरुद्ध होना इसके लक्षण है। वायरस किसके किसके बने बच्चों? दो चीजों के। वायरस किसके किसके बने? दो चीजों के। प्रोटीन के बने, ध्यान रखना क्या बता रहा हूँ, बहुत छोटी सी चीज है। प्रोटीन का बना और अनुवांशिक द्रव्य का। अब बेटा सुनो, अगर केवल अनुवांशिक द्रव्य है, अलग हो गया, प्रोटीन अलग हो गया, अनुवांशिक द्रव्य अलग हो गया, प्रोटीन अलग हो गया, अनुवांशिक द्रव्य अलग हो गया। बेटा प्रोटीन अलग हो गया, अनुवांशिक द्रव्य खाली है, प्रोटीन नहीं है, और भी आरएनए है तो वायरोइड्स हो जाता है। सिर्फ आरएनए प्रो, प्रोटीन के बिना, कैप्सिड के बिना, सिर्फ आरएनए युक्त अनुवांशिक द्रव्य को वायरोइड्स कहते हैं। देखो उन्नीस सौ इकहत्तर में टीजीओ डायनर ने एक नया संक्रामक कारक खोजा, वायरस से भी छोटा था, जिसके कारण पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर, पोटैटो मतलब आलू में एक स्पिंडल ट्यूबर नामक रोग करता था। ये वायरस में आरएनए तथा प्रोटीन आवरण जो वायरस में पाए जाते हैं उसका अभाव था। इस वायरस में आरएनए तथा प्रोटीन आवरण, इसलिए ये वायरस के नाम से जाना जाता था। बेटा यहाँ लाइन गलत लिखी है, आरएनए तथा नहीं लिखना चाहिए। वायरस में आरएनए होता है, प्रोटीन आवरण का अभाव होता है। सुनना ध्यान से क्या बोल रहा हूँ, अब मेरी बुक में गलत लिखा है कि तुम्हारे बुक में, I don't know, but protein आवरण नहीं होता है, आरएनए होता है, सिर्फ आरएनए होता है। बेटा रुक जाओ, मैं थोड़ा सा इसको करेक्शन कर दूँ तो आपको ख्याल आएगा। ये गलत वर्ड है, यहाँ ये अगर ये तथा नहीं लिखे, ये लिख ले, यहाँ ये होता है ये वाला, जबकि एक मिनट बेटा, जबकि ये नहीं होता है, ये इसमें नहीं होता है, ये सही है यहाँ वाला, इसका अभाव होता है। इसके ये वायरस वायरस के नाम से जाने जाते हैं, ये रोग फैलाता है। एक और बेटा होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जिसको हम कहते हैं प्रायोन्स, प्रायोन्स बोलते हैं बेटा। इसमें सिर्फ प्रोटीन होता है, प्रोटीन कवच होती है, प्रोटीन होता है, और ये भी रोग फैलाता है। ये क्या करता है, कौन कौन से रोग फैलाता है? अल्जाइमर एक डिजीज होती है, अल्जाइमर मनुष्य में पाई जाती है, और एक काऊ में होती है ये डिजीज जो होती है गाय के अंदर, वो डिजीज फैलाता है दोनों। चलो बेटा लाइकेन का देख लेते हैं, लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का। लाइकेन शैवाल, लाइकेन एक क्या है, दोनों का मिक्सिंग है जिसमें शैवाल और कवक दोनों पाए जाते हैं बेटा जी। सहजीवी के रूप में, सहजीवी मतलब दोनों एक दूसरे से लाभ ले। शैवाल को शैवालंस कहते हैं, कवक वाले भाग को माइकोबायोंट्स कहते हैं, इसको अंग्रेजी में फाइकोबायोंट्स कहते हैं।
फाइकोबायोन्ट्स कहते हैं बेटा। शैवाल स्वयंपोषी होता है, कवक परपोषी होता है। शैवाल भोजन बनाता है, कवक उसको प्रोटेक्शन देता है, धूप से, पानी से, पानी लेकर देता है, जमीन से पानी क्षार शोषण करके देता है, खनिज क्षार सब शोषण करके, और पानी शैवाल उसको खुराक देता रहता है। ये दोनों में घनिष्ठ संबंध होता है लाइकेन में। बेटा लाइकेन प्रदूषण वाले वातावरण में नहीं होते हैं, ये संकेत होते हैं। आप जाओगे जहाँ लाइकेन नहीं मिलता है समझो प्रदूषण है, लाइकेन बहुत मिल रहे हैं यानी प्रदूषण कम है। बेटा ये टॉपिक हो गया, देखता हूँ कौन सा और टॉपिक इस चैप्टर में बाकी है, फिर आपको उसको मैं करा दूंगा फिर। ओके।